हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो students class 10th footprints without feet से आज हम चैप्टर नंबर थर्ड करेंगे भोली। इसके हम लॉन्ग क्वेश्चन एंड आंसर्स को आज यहाँ कवर करेंगे और ये आपके value based question and answers में भी कवर होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट अपने क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन है हमारे पास, education is always a great asset in the life of a woman. कि जो एक शिक्षा होती है वो एक वुमेन के लाइफ में एक बहुत बड़ी संपत्ति के रूप में काम करती है, एक धन होती है। How did Bholi an educated girl face the challenge posed by Bishambar's greed. और भोली ने जो कि एक शिक्षित लड़की थी उस तरीके उसने किस प्रकार बिशंबर दास के लालच का चैलेंज को स्वीकार किया जो कि उसके सामने आया। तो आंसर है education is always a great asset in the life of a woman. कि एक वुमेन के लाइफ में जो एजुकेशन होता है वो सच में ही एक सबसे बड़ी संपत्ति के रूप में होता है। Education is a major basis of women's empowerment. Education जो होता है वो एक बहुत ही मेजर आधार होता है किसी भी वुमेन्स की सशक्तिकरण का। शिक्षा के कारण ही एक वुमेन जो है अपने आप को सशक्त कर सकती है। Bholi was an uneducated girl. Bholi जो थी वो एक बहुत ही अनपढ़ लड़की थी। She agreed to marry an old man to honour her fathers in the society. और अपने फादर की सोसाइटी में रिस्पेक्ट रखने के लिए वो एक बूढ़े व्यक्ति से शादी करने के लिए तैयार हो गई। Thereby she placed her family's interest over her own. और इस तरीके से उसने अपने परिवार के हित को अपने से ऊपर रखा। जब उसने ये देखा कि जो बूढ़ा व्यक्ति है वो बहुत ही लालची है, स्वार्थी है, तो उसने उससे शादी करने से मना कर दिया। Taking advantage of her father's helplessness. अब उसने क्या करा कि उसके फादर की असहायता का फ़ायदा उठाने की कोशिश करी। विशंबर डिमांडेड अ हैवी डॉरी। अब जो विशंबर था उसने एक बहुत ही भारी दहेज की मांग उसके फादर से कर दी। Bholi turned this demand as illegitimate and she refused to marry Bishambar. अब भोली ने उसकी इस मांग को नाजायज़ ठहराया और उसने विशंबर से शादी करने से मना कर दिया। On her this step the society pointed fingers at her. और उसके इस स्टेप पर सोसाइटी ने उसके ऊपर उंगली उठाई and told that she is a very evil girl. और उसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि ये तो देखो बहुत ही बुरी लड़की है। She fought that society as well. अब उसने उस सोसाइटी के खिलाफ भी लड़ाई लड़ी। And all this only further it was possible only when Bholi had taken the money called education. और ये केवल और केवल तभी संभव हो पाया जब भोली ने कौन से धन को प्राप्त किया था, उस धन का नाम था एजुकेशन, क्योंकि उसने शिक्षा प्राप्त की थी। तो उस धन की वजह से वह अपने समाज में रिस्पेक्ट करवा सकी और नाजायज़ मांग के खिलाफ आवाज़ उठा सकी।
If she was not educated, अगर वो एजुकेटेड नहीं होती, then she would never have been able to face this injustice, तब वो कभी भी इस अन्याय का सामना नहीं कर सकती थी। So it is very important for women to be educated for their empowerment and it helps them in every way make strong. और इसीलिए एक वुमेन के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है कि वो एजुकेशन को ले अपनी सशक्तिकरण के लिए, और ये उसको हर स्टेप पर स्ट्रॉन्ग बनाने का काम करती है। तो इसी वजह से हम कह सकते हैं कि एक वुमेन के लिए जो एजुकेशन होती है वो सच में ही उसके लिए एक ऐसा धन होती है जो उसे ज़रूर से ज़रूर प्राप्त करना चाहिए। तो स्टूडेंट, उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.